गुड मॉर्निंग दोस्तों, गोभी मटर की सब्ज़ी का स्वाद रोटी पराठे से साथ बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो आप एक बार इस सब्ज़ी को स्वाद से चख लेंगे तो यकीन अपनी उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। तो गोभी मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए तैयार है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने क्या किया कि छोटा गोभी था, गोभी को छोटे छोटे कर लिया है। आलू और जो उबला हुआ है, आलू और गोभी दोनों फ्राई कर लेंगे। एक कटोरी मटर लिया है। पहले से कढ़ाई रख चुके थे और कढ़ाई गर्म हो चुका है और अब तेल डाले हैं, सरसों तेल डाले। आप कोई तेल से भी आप फ्राई कर सकते हैं गोभी को। गोभी और फ्राई उलट पुलट कर फ्राई करें। क्या किया है कि एक दो चम्मच दही लिया, गड्ढा दही लिया है। दही में थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे और एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे। थोड़ी मेथी से और गरम मसाला से बहुत सब्ज़ी टेस्टी लगता है। अब डालेंगे एक स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, एक स्पून लाल कसूरी मेथी डालेंगे, जीरा और मिर्च डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे। अब उसको एक दो मिनट तक हम फेंटेंगे दही को। दोस्तों आज मकर संक्रांति है, आज शुभ दिन है, आज आलू गोभी का सब्जी बनाएँगे, बहुत अच्छा लगता है खाने में। दही साइड में रख दिए हैं। अब गोभी को अब फ्राई करेंगे, एक दो मिनट तक हम फ्राई करेंगे। तेल गरम हो चुका है, उसमें जीरा और चार पांच लाल मिर्च और तेज़पत्ता डालकर ब्राउन होने तक भूनेंगे। गैस को मीडियम रख के रखेंगे। और मिर्चा सुनहरे हो चुका है। अब डालूंगी कटा हुआ प्याज, डालकर दो तीन मिनट तक ब्राउन होने तक भूनेंगे। ब्राउन हो चुका है, गैस को मीडियम करके प्याज को भूनेंगे। अब डालेंगे टमाटर का पेस्ट, डालकर दो तीन मिनट तक भूनेंगे। फ्लेम पर टमाटर को भूनेंगे। सर्दियों के में बिकने वाली गोभी और टमाटर की सब्जी का स्वाद गर्मा गर्म रोटी और पराठे के साथ अच्छे लगते हैं। सब्जी को बनाना बहुत आसान है। मसाले में से चारों तरफ ऑयल छोड़ दिया है। अब डालेंगे दही वाला मसाला, डालकर कम फ्लेम पर दही को हम चलाएंगे। एक दो मिनट तक हम भूनेंगे। मैंने एक कटोरी मटर लिया है, उसको मसाला में डालकर एक दो मिनट तक हम भूनेंगे। मसाला और मटर दोनों भुना गया है। दोस्तों गोभी से आप पकौड़े भी बना सकते हैं और स्वादिष्ट अचार भी बनते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। अब डालूंगी भुना हुआ गोभी और आलू, डालकर दो तीन मिनट तक भूनेंगे। दोस्तों अब सब्जी में हम डालेंगे ये बड़ा वाला कप से एक कप पानी डालकर अब उसको एक दो मिनट तक हम पकाएंगे। दोस्तों अब सब्जी में हम डालूंगा और काटा हुआ हरा धनिया पत्ता। तो मेरा रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जवाब देने के लिए तैयार हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.